तो आज का आपका टॉपिक है general and pre anaesthesia. General and pre anaesthesia काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये टॉपिक से आपको एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। चाहे आप बीएससी कर रहे हो, bsc nursing कर रहे हो, b pharmacy कर रहे हो, हर जगह पे आपको टॉपिक दे रखा है general anesthesia. डिपेंड करता है कौन सी यूनिवर्सिटी है, इससे क्वेश्चन बनता है पाँच मार्क्स, दस मार्क्स, पंद्रह मार्क्स, डिपेंड करता है आप कौन सी यूनिवर्सिटी में हो। बड़ा क्वेश्चन बनता है, छोटा क्वेश्चन काफी कम बनता है। तो general and pre anesthesia को इस लेक्चर में आज हम अच्छे से स्टडी करेंगे, एक एक चीज को ध्यान से समझेंगे कि general anesthesia देते क्यों हैं, प्री एनेस्थीसिया क्या होता है, general anesthesia देने के बाद क्या-क्या चेंजेस आते हैं, सब कुछ डिटेल में देखेंगे। तो लेक्चर को ध्यान से सुनना, जिसने लेक्चर को ध्यान से सुन लिया वो दस पेज general anesthesia पे लिख देगा, मुझसे भी ज्यादा वो लिख देगा, क्योंकि मैं समझाऊंगा इस तरह से कि आपके माइंड में सेट हो जाएगा तो पेपर में हाथ अपने आप चल जाएगा। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। General and pre anaesthesia, B pharmacy, BSc nursing and BSc. और b pharmacy में ये दो जगह है, pharmacology और मेडिसिनल केमिस्ट्री। चलिए शुरू करते हैं।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप TELEGRAM से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो देखो, तीन तरह से एनेस्थीसिया होते हैं, general anesthesia, pre anesthesia, ये दोनों एनेस्थीसिया तो हम इस लेक्चर में देखेंगे। एक और एनेस्थीसिया होता है जो होता है लोकल एनेस्थीसिया। लोकल एनेस्थीसिया नाम से पता लग रहा, किसी एक पर्टिकुलर जगह के लिए, किसी एक पर्टिकुलर लोकल जगह के लिए। जैसे मान लो आपके दांतों के लिए, यहाँ पर आपके दांतों की सर्जरी चल रही है तो हमें क्या देना है, लोकल एनेस्थीसिया। आपकी आंखों का ऑपरेशन चल रहा है तो हमें क्या देना है, लोकल एनेस्थीसिया। तो किसी भी एक पर्टिकुलर पार्ट के लिए, जैसे टीथ के लिए हो गया, आई के लिए हो गया, तो किसी भी एक पर्टिकुलर पार्ट के लिए अगर हमें एनेस्थीसिया देना होता है तो हम उसे बोलते हैं लोकल एनेस्थीसिया। ठीक है, तो ये होता है लोकल एनेस्थीसिया जो एक पर्टिकुलर बॉडी पे दिया जाता है। इस लोकल एनेस्थीसिया को देने से पेशेंट को नींद नहीं आती, पेशेंट को नींद के झोंके नहीं आते, पेशेंट को बेहोशी नहीं आती, क्योंकि ये लोकल एनेस्थीसिया है तो ये एक जगह पे काम करता है। पर अब बात करेंगे general anesthesia की, तो general anesthesia क्या होते हैं? general anesthesia हम बड़ी सर्जरी में देते हैं, बड़े ऑपरेशंस में देते हैं। ठीक है, जो हमारा स्पाइनल कॉर्ड है उसमें लंबर फाइव वर्टिब्री होती है, एल फाइव, वहां पर इंजेक्शन लगाते हैं हम, हमारी स्पाइनल कॉर्ड की एल फाइव में हम इंजेक्शन लगाते हैं, ठीक है, एनेस्थीसिया का, जिससे क्या होता है, एनेस्थीसिया क्या करता है, वहां के सेंसेशन को लॉस कर देता है। मतलब आपको मैं अगर टच करूंगा तो आपको फील नहीं होगा, ठीक है, वो कहते हैं ना सुन्न हो गया है, तो एनेस्थीसिया क्या कर देता है, सुन्न कर देता है। अगर मैं आपको टच करूंगा फिर उस जगह पे तो धीरे धीरे आपका सेंसेशन जाने लगेगा। शुरू में आपको पता लगेगा, फिर थोड़ी देर बाद बिल्कुल नहीं लगेगा, और थोड़ी देर बाद तो लगेगा ही नहीं कि कुछ है भी। अगर आपके मैंने पाँव सुन कर दिए और आपको लिटा दिया तो आपको लगेगा कि मेरे पाँव है या चले गए, पता भी नहीं लगेगा, क्योंकि वहां पर ब्लड सर्कुलेशन, ब्लड फ्लो रोक देंगे हम। ठीक है सर, यहाँ तक क्लियर हो गया। तीन तरह से एनेस्थीसिया होते हैं, लोकल, जनरल और प्री। जो लोकल होता है वो लोकल जगह पे देते हैं, जैसे आंखों में, दांतों में। जो जनरल होता है वो हम पूरी बॉडी के लिए यूज करते हैं, एक पर्टिकुलर जगह लगाते हैं स्पाइनल कॉर्ड में, और उससे क्या होता है, धीरे धीरे हमारा सेंसेशन जो है बॉडी का वो जाने लगता है और हमें नींद के झोंके आने लगते हैं जनरल एनेस्थीसिया देने से। चलिए प्री एनेस्थीसिया का भी इंट्रो सुन लो। जो प्री एनेस्थीसिया होता है वो जनरल से पहले दिया जाता है, ताकि जनरल देने के टाइम कोई दिक्कत ना आए। तो एक तो प्री एनेस्थीसिया भी हम देते हैं डॉक्टर्स, क्योंकि जनरल एनेस्थीसिया देने के टाइम कोई प्रॉब्लम ना आए, इसलिए हमें देना पड़ता है प्री एनेस्थीसिया। नाम से पता लग रहा, प्री मतलब पहले। यहां तक क्लियर है। अब जनरल एनेस्थीसिया को डिटेल में पढ़ेंगे, फिर मैं आपको प्री एनेस्थीसिया को और अच्छे से समझाऊंगा। अभी आप इतना याद रखो कि प्री एनेस्थीसिया का मतलब होता है जनरल एनेस्थीसिया से देने से पहले हमें देना पड़ता है प्री, प्री का मतलब पहले, प्री एनेस्थीसिया। चलिए जनरल एनेस्थीसिया को समझते हैं। तो देखो, जैसा मैंने कहा कि जनरल एनेस्थीसिया जब भी आप देते हो तो आपकी बॉडी का सेंसेशन धीरे धीरे जाने लगता है, पर वो वापस भी तो आएगा। जैसे ही एनेस्थीसिया का असर खत्म होगा आपको सेंसेशन वापस आने लग जाएगा। तो यहाँ पर मैंने लिखा है produce reversible loss of all sensation, हमारे सेंसेशन को लॉस कर देगा, पर ये रिवर्सिबल प्रोसेस है, ठीक है। वापस भी आ जाते हैं सेंसेशन हमारे थोड़े टाइम बाद, जैसे ही एनेस्थीसिया का इफेक्ट जो है खत्म होता है। तो produce reversible loss of all sensation and consciousness. Consciousness का मतलब है कि आप शुरू में तो कॉन्शियस रहोगे, एकदम होश में रहोगे, पर धीरे धीरे आप होश को बैठोगे, आपको बेहोशी छाने लगेगी, पर वो चेंज भी रिवर्सिबल होता है, क्योंकि जैसे जैसे एनेस्थीसिया का असर जाएगा आपको वापस होश आता रहेगा। तो ये सब रिवर्सिबल चेंजेस है, ठीक है। अब फीचर क्या है, कार्डिनल फीचर जो हमें जनरल एनेस्थीसिया में देखने को मिलते हैं। सबसे पहला loss of all sensation specially pain, हमारा दर्द ही खत्म हो जाएगा। जैसे मान लो आपको पाँव में कुछ करना है, ठीक है, अब पाँव में आपको कट लगाना है या ऑपरेशन करना है यहाँ का, तो आपने एनेस्थीसिया दे दिया, अब इस पाँव का सारा पेन चला जाएगा, इस पाँव के सारे सेंसेशन चले जाएंगे, तो आप यहाँ कट करो जो भी करो पेशेंट को कुछ पता नहीं लगेगा, ठीक है। फिर जैसे ही पेशेंट होश में आना शुरू होगा, जैसे ही एनेस्थीसिया का असर खत्म होगा, तब उसे पेन होना स्टार्ट होगा और बहुत तेज होगा, पर तब तक तो सब कुछ हो चुका होगा।
चलिए, तो सबसे पहला फीचर ही यही है कि सारे सेंसेशन चले जाते हैं और सारे दुख दर्द दूर हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि एनेस्थीसिया के इंजेक्शन लेके बैठ जाओ, सर ने कहा दुख दर्द दूर हो जाते हैं तो ले लिया, ऐसा कुछ नहीं है भाई। ऑपरेशन की टाइम देते हैं और वो भी मेजर ऑपरेशन की टाइम, general anesthesia. अब सेकंड पॉइंट देखो, जैसा कि मैंने आपको कहा था एनेस्थीसिया के इंजेक्शन के बाद आपको धीरे धीरे नींद के झोंके आने लगेंगे, आपको बेहोशी छाने लगेगी। तो यहाँ पे लिखा है स्लीप। और अगर डॉक्टर ने आपको एनेस्थीसिया का लेवल बढ़ा कर दे दिया, ठीक है, ज्यादा दे दिया गलती से, तो आपकी टोटल मेमोरी लॉस भी हो सकती है। पार्शियल या फिर टोटल मेमोरी लॉस हो जाएगी अगर general anesthesia का डोज आपको बढ़ाकर दे दिया जाए। इसलिए एक्सपर्ट डॉक्टर और एक्सपर्ट डॉक्टर के अंडर में जो भी कलीग्स होते हैं वो सब ध्यान से आपको general anesthesia का लेवल, बॉडी वेट, इन सब के अकॉर्डिंग ही देते हैं। ठीक है, सब पे, हर पेशेंट पे general anesthesia का जो अमाउंट है वो वेरी करता है। चलिए थर्ड है इमोबिलिटी। एक बात बताइए, जब आपको general anesthesia में दूंगा तो क्या आप चलोगे क्या? नहीं चलोगे ना, लेट जाओगे ना, इमोबाइल हो जाओगे। इमोबाइल का मतलब होता है कोई भी मूवमेंट नहीं होगी आप में, आप स्ट्रेट लेट जाओगे एकदम, ठीक है। और मसल सारी रिलैक्स हो जाएगी आपकी, सारी मसल रिलैक्स हो जाएगी और आप इमोबाइल हो जाओगे, मतलब आप में कोई भी मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगी। तो ये सब कार्डिनल फीचर है जो कि general anesthesia पे देखने को मिलते हैं। जैसे ही हम general anesthesia देते हैं तो सेंसेशन दूर हो जाते हैं, स्पेशली पेन के सेंसेशन खत्म हो जाते हैं। साथ ही साथ नींद आती है और पार्शियल और टोटल मेमोरी लॉस भी हो सकती है अगर आपने general anesthesia का कंसंट्रेशन बढ़ा दिया तो। आप में इमोबिलिटी आ जाएगी, मतलब आप मूवमेंट नहीं कर पाओगे और आपका मसल जो है रिलैक्स हो जाएगा, मसल रिलैक्सेशन हो जाएगा, मतलब एक आराम की कंडीशन है, आपको आराम से सुला दिया, आपको पता भी नहीं लग रहा है कि आपकी बॉडी के साथ क्या हो रहा है। नीचे तो ऑपरेशन चल रहा है पर आपको कोई भी आइडिया नहीं लगेगा। ओके, अब मैकेनिज्म देखते हैं कि general anesthesia काम कैसे करता है। सबसे मेन है pharmacology ले लो, मेडिसिनल केमिस्ट्री ले लो, bsc nursing ले लो, सबसे मेन मैकेनिज्म होता है कि मैकेनिज्म का मतलब है कि ये काम कैसे कर रहा है general anesthesia. तो देखो सबसे पहले पॉइंट में लिखा है कि मैकेनिज्म ऑफ जनरल एक्शन, MOGA मतलब मैकेनिज्म ऑफ जनरल एक्शन, इसका अभी तक नॉन नहीं है। फिर भी मैं आपको बताता हूं कि ये कैसे होता है, जहां तक की रिसर्च है। देखिए ये आपका न्यूरॉन की मेम्ब्रेन है, एक्सोन, सुना होगा आप सभी ने एक्सोन को, न्यूरॉन में होता है एक्सोन, ठीक है। कहीं रफ जगह मैं आपको देखता हूँ, हाँ जी यहाँ खाली स्पेस है, यहाँ मैं समझाता हूँ। ये है आपकी एक्सोन, न्यूरॉन में होती है एक्सोन, आगे होते हैं डेंड्राइट्स इस तरह से, ठीक है। ये सेल बॉडी होती है, यहाँ पर लास्ट में वेसाइकल्स होती है। आपने न्यूरॉन तो पढ़ा होगा ना, न्यूरोट्रांसमीटर, न्यूरॉन, तो अगर नहीं भी पढ़ा है, नहीं भी याद आ रहा तो इतना याद रखिए, ये है एक्सोन। ओके, न्यूरॉन की सबसे लॉन्ग पोर्शन है एक्सोन। अब होता क्या है, न्यूरॉन क्या करता है, सिग्नल को ले जाता है ब्रेन तक। हमारे ब्रेन तक सिग्नल कौन लेके जा रहा है, न्यूरॉन ले जा रहा है, ठीक है। अब ब्रेन में सिग्नल न्यूरॉन लेके जाता है, suppose this is the brain और ये हमारा न्यूरॉन।
ओके, और ये न्यूरॉन जो है सिग्नल ले जा रहा है ब्रेन तक, और न्यूरॉन में ये जो लंबा पार्ट है इसे हम कहते हैं एक्सोन। और ये एक्सोन में सिग्नल तभी ट्रांसफर होता है जब यहाँ पर इस जगह, एक मिनट मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर सोडियम चैनल ओपन हो। अगर यहाँ पर सोडियम चैनल ओपन होंगे तभी यहाँ से सिग्नल जाएगा, अगर सोडियम चैनल यहाँ पर ओपन होंगे। पर अगर इस सोडियम चैनल को मैं बंद कर दूं और इसकी जगह क्लोराइड चैनल खोल दूं तो सिग्नल ब्रेन तक नहीं जाएगा। तो ध्यान से सुनना, मैं बोल क्या रहा हूं। जनरली सिग्नल कैसे जाता है? न्यूरॉन के थ्रू होते हुए। न्यूरॉन में जो पार्ट है एक्सोन, वहां पर सोडियम प्लस अंदर आता है और सिग्नल आगे बढ़ता है। पर इस सोडियम चैनल को अगर मैं बंद कर दूं और क्लोराइड चैनल को अगर मैं खोल दूं तो सिग्नल यहां से ट्रांसमिट ही नहीं हो पाएगा। ठीक है सर, आपने कहा कि अगर आपने सोडियम चैनल को बंद कर दिया और आपने क्लोराइड चैनल को खोल दिया तो सिग्नल आगे नहीं जा पाएगा, ये आप कह रहे हैं। हाँ जी, ये मैं कह रहा हूं कि अगर आपने सोडियम चैनल को बंद कर दिया, क्लोराइड चैनल को ओपन कर दिया, तो क्लोराइड चैनल की वजह से क्या होगा, जो एक्सोन है, ये जो एक्सोन है हमारे न्यूरॉन का पार्ट, जब क्लोराइड चैनल खुलेंगे तो एक्सोन के अंदर क्या आएगा, नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, क्योंकि क्लोराइड के ऊपर क्या है, नेगेटिव चार्ज, तो पूरे एक्सोन में नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। और अगर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा तो सिग्नल ब्रेन तक जाएगा ही नहीं, तो यहाँ पे सिग्नल रुक जाएगा। और अगर हमारे ब्रेन तक सिग्नल नहीं जा रहा तो हमें पता ही नहीं लगेगा कि हमें दर्द हो रहा है या हमारे साथ क्या हो रहा है। आपको कोई टच करता है तो आपको ब्रेन में सिग्नल जाता है, और वो भी कितना फास्ट। पर अगर आपकी न्यूरॉन की फायरिंग ही रोक दूं, फायरिंग कैसे रोकूं, सोडियम चैनल को बंद करके क्लोराइड चैनल को खोल दो, और जैसे ही क्लोराइड चैनल खुलेगा, जैसे ही क्लोराइड चैनल खुलेगा, एक्सोन के अंदर नेगेटिव नेगेटिव चार्ज हो जाएगा, जिसकी वजह से सिग्नल जो है एक्सोन से पास होके ब्रेन तक नहीं पहुंच पाएगा। और अगर ब्रेन तक सिग्नल नहीं पहुंचा तो आपको पता ही नहीं लगेगा कि साथ आपके साथ क्या हो रहा है। तो सोडियम चैनल को बंद करके क्लोराइड चैनल को ओपन करके आप सिग्नल को रोक सकते हो। और जनरल एनेस्थीसिया यही करता है। जनरल एनेस्थीसिया हमारे न्यूरॉन में सोडियम चैनल को बंद करके क्लोराइड चैनल को ओपन करके सिग्नल को ब्लॉक कर देगा, और जैसे ही सिग्नल ब्लॉक होगा सिग्नल ब्रेन तक जाएगा ही नहीं। और हमारे अगर ब्रेन में पता नहीं लग रहा तो हमें पता नहीं लग रहा, क्योंकि ब्रेन ही है जो हमें बताता है कि सब कुछ हो रहा है। ठीक है, सारी एक्टिविटी ब्रेन कंट्रोल करता है, और ब्रेन तक सिग्नल ही नहीं जाएगा, सिग्नल रुक गया है क्योंकि आपने जनरल एनेस्थीसिया दिया, तो फिर हमारे ब्रेन को पता नहीं लगेगा, हमें पता नहीं लगेगा। तो ये है इसका मैकेनिज्म ऑफ जनरल एक्शन। ये हमारे न्यूरोनल मेम्ब्रेन प्रोटीन पे जाके अटैक करता है, न्यूरोनल मेम्ब्रेन प्रोटीन। ओके, और न्यूरोनल मेम्ब्रेन प्रोटीन के भी कौन सा पार्ट, हाइड्रोफोबिक पार्ट। और किस तरह से काम करता है, क्लोराइड चैनल को खोलता है, सोडियम चैनल को बंद करता है, क्लोराइड अंदर आता है, एक्सोन में नेगेटिव चार्ज हो जाता है, जिसकी वजह से सिग्नल जो है ब्रेन तक नहीं जा पाता। यहाँ पर देखिए मैंने लिखा हुआ है general anesthesia क्या करता है? न्यूरोनल फायरिंग को रोक देगा। न्यूरोनल फायरिंग का मतलब है कि न्यूरॉन सिग्नल लेके जा रहा है और इसको रोक देगा general anesthesia. कैसे रोकेगा? क्लोराइड चैनल को ओपन करके। चलिए यहां तक क्लियर है। पर जैसे ही general anesthesia का असर खत्म होगा, general anesthesia का असर जैसे ही खत्म होगा, क्लोराइड चैनल वैसे ही बंद हो जाएगा। और जैसे ही क्लोराइड चैनल बंद हुआ तो नेगेटिव चार्ज आना बंद, तो यहाँ पे सोडियम खुलेगा और वापस पॉजिटिव आ जाएगा और वापस सिग्नल चल जाएगा। मतलब general anesthesia एक टेम्परेरी इफेक्ट देता है। general anesthesia हमारे न्यूरॉन की फायरिंग को एक टेम्परेरी तरीके से रोकता है। चलिए अब स्टेज ऑफ एनेस्थीसिया देखते हैं हम। तो देखिए मैंने यहाँ पर एनेस्थीसिया के लिए एक लाइन लिखी हुई है कि एनेस्थीसिया क्या करता है। General anesthesia cause irregular descending depression of the CNS. कैसा डिप्रेशन देता है? इरेगुलर डिसेंडिंग। अब ये मैंने इरेगुलर डिसेंडिंग क्यों लिखा है, ध्यान से सुनना, क्योंकि इसीलिए लिखा है, सबसे पहले यह हमारे हायर फंक्शन को लॉस करता है। जो general anesthesia होता है वो हमारे ब्रेन के सबसे पहले हायर फंक्शन को लॉस करता है, फिर जो छोटे मोटे फंक्शन होते हैं हमारे ब्रेन के उनको लॉस करता है। तो इसलिए मैंने बोला है डिसेंडिंग। डिसेंडिंग का मतलब होता है सबसे पहले बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा। तो ये क्या करता है general anesthesia, सबसे पहले बड़े फंक्शंस को जो है उसके जो सेंसेशन है उसको वो लॉस कर देता है, फिर छोटे फंक्शंस को कम करता है हमारे ब्रेन के, हमारे ब्रेन की एक्टिविटी को ही कम कर देगा। कैसे? न्यूरोनल फायरिंग रोक के। और न्यूरोनल फायरिंग रुक जाएगी तो पता ही नहीं लगेगा हमारे ब्रेन को। तो सबसे पहले general anesthesia जो है इरेगुलर डिसेंडिंग डिप्रेशन देता है। इरेगुलर मतलब सबसे पहले जो बड़े फंक्शन है उसको खत्म करता है उसकी सेंसेशन को, फिर छोटे फंक्शन को, ठीक है। पर स्पाइनल कॉर्ड में उल्टा है। स्पाइनल कॉर्ड में जो है लोअर सेगमेंट पहले अफेक्ट होते हैं और फिर हायर सेगमेंट अफेक्ट होते हैं। तो ब्रेन में उल्टा है। ब्रेन में क्या होता है, सबसे पहले बड़े फंक्शन बंद होंगे फिर छोटे फंक्शन बंद होंगे। पर स्पाइनल कॉर्ड में उल्टा है, स्पाइनल कॉर्ड में छोटे पहले होंगे। ठीक है सर, यहाँ तक क्लियर हो गया कि ब्रेन में अगर बात करें तो बड़े फंक्शन पहले अफेक्ट होंगे, हायर फंक्शन, और स्पाइनल कॉर्ड में लोअर सेगमेंट पहले अफेक्ट होंगे। चलिए, इसलिए आप इसे इरेगुलर डिसेंडिंग डिप्रेशन बोलते हैं। अब हम देखेंगे स्टेज ऑफ एनेस्थीसिया। सबसे पहली स्टेज है स्टेज ऑफ एनाल्जेसिया। देखिए स्टेज ऑफ एनाल्जेसिया सबसे पहली स्टेप है जब पेशेंट ने general anesthesia लिया, उस टाइम की स्टेज है। जैसे मान लो यहाँ पर पेशेंट है, ओके, इस पेशेंट ने अभी general anesthesia लिया है, जस्ट लिया है, तो हम इसे बोलेंगे स्टेज ऑफ एनाल्जेसिया। क्योंकि ये पेशेंट को जैसे ही मैंने general anesthesia दिया तो ऐसा नहीं है कि पेशेंट हैंड टू हैंड बेहोश हो जाएगा या पेशेंट का सेंसेशन हैंड टू हैंड चला जाएगा। पहले उसको चेक करा जाएगा, सेंसेशन जा रहा है, ऐसे हाथ लगा के सेंसेशन जा रहा है, पूछते हैं उससे, फील हो रहा है कुछ, टच हो रहा है कुछ, तो जब तक उससे कंफर्म नहीं करेंगे कि हाँ अब सेंसेशन बंद हो गया, अब फील नहीं हो रहा, तब तक हम ऑपरेशन शुरू नहीं कर सकते। तो जनरल एनेस्थीसिया जब भी मैं देता हूँ पेशेंट को, एंड टू एंड उसको बेहोशी नहीं आती, एंड टू एंड उसका सेंसेशन या पेन नहीं चला जाता, धीरे धीरे जाता है। कैसे जाता है? धीरे धीरे, इरेगुलर डिसेंडिंग डिप्रेशन। चलिए स्टेज ऑफ एनाल्जेसिया, सबसे पहली स्टेज क्या है? Stage of analgesia. Start from anaesthesia inhalation, अभी हमने एनेस्थीसिया लिया है, and last up to loss of consciousness, और अब धीरे धीरे कॉन्शियसनेस जाएगी। तो ये स्टेज वन है, ठीक है। पेन धीरे धीरे जाएगा, pain progressively abolished, patient remain conscious. अभी पेशेंट जो है कॉन्शियस है, अभी धीरे धीरे अनकॉन्शियस होगा, अभी कॉन्शियस है, अभी वो आपको देख सकता है, सुन सकता है, और अगर आप टच करोगे तो फील कर सकता है, क्योंकि अभी अभी इंजेक्शन लगा है, अभी टाइम लगता है भाई, ठीक है। यहाँ पे देखो patient can feel, hear, see. चलिए, और उसका जो रिफ्लेक्सेस है और जो रेस्पिरेटरी रेट है वो नॉर्मल रहता है। अभी उसके जो रिफ्लेक्स है, उसके जो रेस्पिरेशन रेट है वो नॉर्मल है, क्योंकि अभी इंजेक्शन लगा है, अभी आपने एनेस्थीसिया को इनहेल करा है तो लगेगा टाइम, ठीक है। अब देखिए स्टेज टू आती है, स्टेज टू होती है stage of excitement. Stage two का क्या नाम होता है? स्टेज टू को हम कहते हैं स्टेज ऑफ एक्साइटमेंट। ये जनरल एनेस्थीसिया की स्टेजेस है। सबसे पहली स्टेज हमने देखी स्टेज वन, स्टेज वन को हम कहते थे स्टेज ऑफ एनाल्जेसिया। अब है स्टेज टू, स्टेज टू को हम कहते हैं stage of excitement. Stage of excitement में क्या होगा, यहाँ पर कॉन्शियसनेस धीरे धीरे जाना शुरू हो जाएगी और यहाँ पर रेस्पिरेशन जो रेट है वो अभी नॉर्मल रहेगी। तो कॉन्शियसनेस जाने से रेस्पिरेशन रेट नॉर्मल रहने तक ये जो स्टेज होती है वो होती है स्टेज ऑफ एक्साइटमेंट। यहाँ पर हमें एक्साइटमेंट देखने को मिलती है पेशेंट में। एक्साइटमेंट का मतलब ऐसा नहीं है कि उसको भूख लग रही है वो बोलेगा खाना ला के दो। एक्साइटमेंट का मतलब है कि उसका हार्ट बीट बढ़ गया, उसका बीपी बढ़ गया, उसकी प्यूपिल धीरे धीरे डायलेट होगी। प्यूपिल डायलेट का मतलब है आंखें फटना, ठीक है। तो उसकी हार्ट रेट बढ़ेगी, ब्लड प्रेशर बढ़ेगा और आंखें फटेगी। ये सब दिखेगी हमें स्टेज टू में, स्टेज ऑफ एक्साइटमेंट में। क्लियर है? तो excitement seen in patient, that's why it is known as stage of excitement. And what is the meaning of excitement? Increase in the heart rate, increase in the blood pressure, increase in the pupil size, or we can say pupil dilation due to sympathetic stimulation. और मैंने आपको बताया है, जब मैंने आपको सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक पढ़ाया है कि अगर हार्ट बीट बढ़ रही है, ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है, आंखें फट रही है, तो मतलब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो रहा है। So that's why it is a sympathetic stimulation. चलिए स्टेज थ्री की बात करें तो स्टेज थ्री को हमने चार पार्ट में डिवाइड किया है।
सबसे पहले मैं बात करता हूं कि स्टेज थ्री का एक और नाम क्या है। स्टेज थ्री को हम जानते हैं लॉस ऑफ एक्साइटमेंट के नाम से। वहां पर आ रही थी स्टेज टू में एक्साइटमेंट आ रही थी और स्टेज वन को स्टेज ऑफ एनाल्जेसिया कह रहे थे। तो स्टेज टू में एक्साइटमेंट आ रही है और स्टेज थ्री में एक्साइटमेंट जा रही है, और जो स्टेज थ्री है वो फोर पार्ट्स में डिवाइडेड है, जैसा कि मैंने आपको बोला। जो उसका प्लेन वन है, प्लेन वन में क्या होता है, रोविंग आईबॉल। रोविंग आईबॉल का मतलब होता है आंख ऐसी हो जाती है आपकी इस तरह से, ठीक है, इस तरह से एक तरफ ही घूरती रहती है, जैसे घूरते हो ना आप ऐसे अट्रैक्टिव आइज से, वैसे तो रोविंग आईबॉल हो जाती है, एक ही जगह घूमना। चलिए प्लेन टू में क्या होगा, loss of corneal and laryngeal reflex, जो आपके लेरिंगोफेरिंग्स का, ये जो आपके वॉइस बॉक्स का लेरिंजियल रिफ्लेक्स है, ये भी लॉस हो जाएगा और धीरे धीरे आपका कॉर्नियल रिफ्लेक्स भी लॉस हो जाएगा। स्टेज थ्री के पार्ट टू में, प्लेन टू में क्या होगा, आपका लेरिंजियल रिफ्लेक्स और कॉर्नियल रिफ्लेक्स जो है लॉस हो जाएगा। प्लेन थ्री में क्या होगा, प्यूपिल डायलेट करना स्टार्ट हो जाएगा, आंखें और फटना स्टार्ट हो जाएगी। और प्लेन फोर में क्या होगा, आपको इंटरकोस्टल पैरालिसिस भी हो सकता है। चलिए अब ये था स्टेज थ्री। अब देखते हैं स्टेज फोर, जिसका नाम है मेडुलरी पैरालिसिस। तो देखो स्टेज फोर का नाम है मेडुलरी पैरालिसिस, मतलब यहाँ पर क्या क्या हो रहा है, एक तो प्यूपिल जो है बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा उसकी मैक्सिमम लेवल तक वो डायलेट हो चुकी है, फैल चुकी है। साथ ही साथ आपका बीपी बहुत ही कम हो जाता है। तो ये सारी स्टेजेस में आपको मैंने लिख दिया है कि स्टेजेस में क्या क्या होता है, स्टेजेस के क्या क्या नाम है। उससे पहले हमने स्टेज ऑफ एनेस्थीसिया की हेडिंग देखी, फिर इसका इरेगुलर डिसेंडिंग डिप्रेशन, और अभी तक हमने देखा कि वो काम कैसे करता है, उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, उसके कार्डिनल फीचर। अब हम देखेंगे प्री एनेस्थीसिया। चलिए प्री एनेस्थीसिया, तो उससे पहले क्लासिफिकेशन दे रखा है आपको जनरल का, वो देख लेते हैं, फिर आपका टॉपिक है प्री एनेस्थीसिया और फिर आपका लेक्चर खत्म। तो देखिए जो जनरल एनेस्थीसिया है उसको आपने क्लासिफाई किया है यहाँ पर इनहेलेशन और इंट्रावेनस। अब इनहेलेशन मतलब इनहेल करना, इस तरह से आवाज आई होगी आपको, तो इनहेल करना, ठीक है, तो गैस इनहेल कर सकते हो और वॉलेटाइल लिक्विड आप इनहेल कर सकते हो। तो इनहेलेशन एनेस्थेटिक में आते हैं दो तरह से, एक होती है गैस, गैस को आप इनहेल कर सकते हो, अंदर ले सकते हो सांस के थ्रू, और वोलेटाइल लिक्विड को भी आप सांस के थ्रू ले सकते हो। एक होता है इंट्रावेनस, जो आपकी वेन में हम इंजेक्ट करते हैं, जो आपकी वेन्स होती है उसमें इंजेक्शन के थ्रू हम इंजेक्ट करते हैं, वो होते हैं इंट्रावेनस। तो जो हमारे जनरल एनेस्थीसिया के वो दो तरह से होते हैं। जनरल एनेस्थीसिया जो है एक तो इनहेलेशन और एक इंट्रावेनस। इनहेलेशन में भी दो, गैस और वोलेटाइल लिक्विड। अब सबके मैंने एग्जाम्पल दे रखे हैं। इनहेलेशन में जो गैस वाला होता है उसका एग्जाम्पल है नाइट्रस ऑक्साइड, ये एक जनरल एनेस्थेटिक है। जो वोलेटाइल लिक्विड होता है उसका एग्जाम्पल है हेलोथेन, फ्लूरेन, आइसोफ्लूरेन।
और इंट्रावेनस में अगर मैं स्लो एक्टिंग देखूं तो ये मेडिकेम वाले समझ जाएंगे जो बी फार्मेसी कर रहे हैं, diazepam, lorazepam, okay. And fast acting भी होते हैं कुछ जनरल एनेस्थेटिक। तो ये था जनरल एनेस्थेटिक का क्लासिफिकेशन। अब देखो pre anaesthetic हम क्यों देते हैं और pre anaesthetic में हम क्या क्या देते हैं। तो देखो ये बात तो क्लियर है, डेफिनेशन हमें क्लियर है pre anaesthetic की कि प्री एनेस्थेटिक का मतलब होता है, प्री का मतलब पहले, एनेस्थेटिक का मतलब एनेस्थीसिया की कंडीशन आने से पहले। जब भी हम जनरल एनेस्थीसिया का इंजेक्शन दे रहे हैं तो उससे पहले हमें प्री एनेस्थेटिक इंजेक्शन जरूर देना चाहिए। क्यों देना चाहिए प्री एनेस्थीसिया? ताकि पेशेंट को कंफर्टेबल रहे, ठीक है। Use of drug before anaesthesia to make it more safe and pleasant. काफी सेफली अगर आपको ऑपरेशन डन करना है तो एनेस्थीसिया देने से पहले आपको, जनरल एनेस्थीसिया देने से पहले आपको प्री एनेस्थीसिया देना पड़ता है। क्लियर है? क्योंकि आपने देखा था अगर आपने जनरल एनेस्थीसिया का डोज बढ़ा दिया तो मेमोरी लॉस भी हो सकती है और साथ ही साथ आपका हार्ट बीट बहुत तेज हो सकता है, आपका बीपी बहुत फास्ट हो सकता है, आंखें फट सकती है, तो कई सारे प्रॉब्लम आ सकती है। तो हमें प्री एनेस्थीसिया इसलिए देना चाहिए। देखो टू प्रोवाइड कंफर्ट, सबसे पहली लाइन ये लिखी है कि पेशेंट को कंफर्ट देने के लिए हमें प्री एनेस्थीसिया देना चाहिए। To reduce adverse effect of anaesthesia, anaesthesia के जो गंदे इफेक्ट आ सकते हैं हमारी बॉडी में, अगर उसकी कंसंट्रेशन कम ज्यादा हो गई तो उन इफेक्ट से बचने के लिए प्री एनेस्थीसिया देना जरूरी होता है। तो प्री एनेस्थीसिया एक तो पेशेंट को कंफर्ट करने के लिए, पेशेंट को ऑपरेशन काफी सेफ करने के लिए और एडवर्स इफेक्ट से बचने के लिए हम प्री एनेस्थीसिया जो है प्रीफर करते हैं। प्री एनेस्थीसिया में कुछ एंटी एंजाइटी ड्रग आती है, क्योंकि एनेस्थीसिया के टाइम आपको कोई भी एंजाइटी नहीं होनी चाहिए, कोई भी चिड़चिड़ापन नहीं होना चाहिए। तो एंटी एंजाइटी ड्रग हम देते हैं जैसे डायजेपाम, लोराजिपाम, ठीक है, या फिर आप बोल लो बेंजोडायजेपीन। तो ये सब आपने मेडिसिनल केमिस्ट्री में पढ़ा होगा फार्मेसी वालों ने। चलिए आपको ड्रग्स के नाम याद रखने हैं नर्सिंग वालों। सेकंड देखिए, कुछ आपको सिडेटिव भी देने चाहिए, कुछ आपको हिप्नोटिक भी देने चाहिए। सिडेटिव एंड हिप्नोटिक भी जरूरी है, एच वाई हिप्नोटिक, ओके। तो सिडेटिव एंड हिप्नोटिक भी देने जरूरी होते हैं ताकि इनसे सिडेशन आए, इनसे नींद आए, इनसे बेहोशी आए और पेशेंट को पता ना लगे। कुछ एनाल्जेसिक देना जरूरी होता है। ये एनाल्जेसिक, ये सिडेटिव, ये हिप्नोटिक, ये सब क्या है? ये सब प्री एनास्थेटिक है जो हम एनेस्थीसिया से पहले दे रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको कहा, सिडेटिव जो है सिडेशन के लिए और हिप्नोटिक जो है बेहोश करने के लिए हम देते हैं। ये दोनों सीएनएस को डिप्रेस कर देते हैं ताकि हमें सेंसेशन का पता ना लगे। ओपीड एनाल्जेसिक, ओपीड एनाल्जेसिक क्या करते हैं? एक तरह से पेन किलर का काम करते हैं, हमें दर्द से बचाते हैं।
फिर हम देते हैं एंटी कोलिनर्जिक, और एंटी कोलिनर्जिक का बेस्ट एग्जांपल है एट्रोपिन, जो कि आपको pharmacology में बहुत ज्यादा पूछा जाता है। Atropine is the best example of anticholinergic. Okay, ये एट्रोपिन क्या करता है? सलाइवा सिक्रीशन को रोकता है। सेकंड है stop bronchial secretion and third is bradycardia. Bradycardia का मतलब होता है कि हार्ट बीट को स्लो कर देना। ब्रेकी मतलब ब्रेक लग गए, ठीक है। और एक होता है टेकीकार्डिया, मतलब हार्ट बीट बढ़ जाना। तो टेकी मतलब स्पीड से और ब्रेकी मतलब ब्रेक लग गए। तो ऐसे याद रखो, ब्रेकी मतलब हार्ट रेट जो है स्लो हो जाती है। तो ये एंटीकोलिनर्जिक करता है। साथ ही साथ हम एंटी इमेटिक भी देते हैं। एंटी एमेटिक हम क्यों दे रहे हैं? ताकि उससे पेशेंट को उल्टी वगैरह ना हो। जब भी हम पेशेंट को जनरल एनेस्थीसिया दें उससे पहले प्री एनेस्थीसिया में एंटी इमेटिक भी हम देते हैं ताकि पेशेंट को कोई भी एबनॉर्मलिटी ना हो, कोई भी उल्टी जैसा ना लगे, वॉमिट जैसा ना लगे। चलिए, ये था आपका lecture pre anaesthetic, general anaesthetic, classification of general anaesthetic और स्टेज ऑफ एनेस्थीसिया, कौन कौन से स्टेज होते हैं एनेस्थीसिया की, ठीक है। और उससे पहले हमने देखा था मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, और उससे पहले हमने देखा था जनरल, प्री और लोकल का थोड़ा बहुत इंट्रो। तो ये था आज का आपका लेक्चर। कमेंट करके जरूर बताना लेक्चर कैसा लगा। अगर आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड डाउट है bsc nursing, b pharmacy या बीएससी से या नीट यूजी से भी, तो प्लीज कमेंट करें और हमें बताएं। अगर आपको इन नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आपको जुड़ना होगा हमारे व्हाट्सएप से, और व्हाट्सएप ग्रुप से कैसे जुड़ना है मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बता रखा है। साथ ही साथ अगर आपको हमारे TELEGRAM से जुड़ना है, जो कि आप जुड़ ही जाइए, काफी ज्यादा फायदेमंद है आपके लिए, क्योंकि TELEGRAM पे मैं सारी अपडेट देता हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड करता हूँ और पोल्स करवाता हूँ। तो TELEGRAM पे अगर आपको जुड़ना है तो TELEGRAM पे जुड़ना बिल्कुल फ्री है, और TELEGRAM की लिंक आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर वो TELEGRAM की लिंक ओपन नहीं होती है तो आप सिंपली TELEGRAM पे जाकर सर्च कीजिए Depth OF BIOLOGY, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। Subscribe for more and share maximum. Have a nice day. Thank you.